हलो फ्रेंज आज मैं बताऊंगी प्रेगनेंसी के बाद स्ट्रेच मार्क को कैसे हटाया जाए प्रेगनेंसी के दोडान और उसके बाद पेट वा अन्य अंगों पर खिचाओ के निशान होते हैं यानि कि स्ट्रेच मार्क और ये होना बहुत आम बात है हलाकि बेहतर ढंग से तुचा की देख भाल कर इनसे छुटकारा पाया जा सकता है प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही के दोरान शरीर में कई तरह के बदलाओ देखने को मिलते हैं ऐसे में अक्सर पेट, जांगों पर, अस्तन पे और कूलों पर निशान देखने को मिलते हैं स्ट्रेच मार्क के होने से तुचा धीली पड़ जाती है और परियाप नमी के अभाव में तुचा रूखी भी हो जाती है जिससे खुजली के समस्या पैदा होना आम बात है हलांकि बच्चे के जन्म के तुरंत बाद वक्त रहते सही स्किन केर रूटीन फॉलो करने से ये दाग हलके पड़ जाते हैं और धीरे धीरे गाइब हो जाते हैं प्रेग्नेंसी के टाइम पे तुचा में कई तरह के बदलावाते हैं ऐसे में नियमित रूप से तुचा की देख भाल करने से कोई भी खास फरक नहीं पड़ता इस वक्त तुचा के लिए परियाप पोशर की जरुवत को समझें और उसी के अनुरूप अपनी खान पान और जीवन सहली पर ध्यान दें स्ट्रेश्ट मार्क्स या तुचा की जुरियों के लिए मैं आपको दो टिप्स बता रहे हूं स्ट्रेश्ट मार्क्स या तुचा की जुरियों के लिए मैं आपको दो टिप्स बता रहे हूं पहला रात में सोने से पहले मसाज करें और दूसरा नहाने के बाद मौशराजर लगाएं मसाज से बौडी में खून का प्रवाव काफी अच्छे तरीके से होता है जिससे जुरियों के निशान दीरे-दीरे मिटने लगते हैं नई बनी मा रात में सोने से पहले मसाज को अपनी स्किन केर रूटीन का हिसा बना सकती हैं इसके लिए वो अपने हिसाब से जैतून, बदाम या तिल का तेल इस्तमाल कर सकती हैं उनके मुताबिक नहाने के बाद मौशराजर को बॉडी में अपलाई करने से त्वचा में नमी बनी रहती है जिससे बॉडी सौफ्ट रहती है और खुजली होने की समस्या दूर रहती है और जुरियों के निशान दीरे-दीरे मिटते जाते हैं मौशराजर का इस्तमाल एक बहतर विकल्प है जिसके इस्तमाल से त्वचा को खुब लाप पहुचाया जा सकता है आप आलमंड ओयल, वीट जर्म ओयल, ओलिव ओयल, मैंगो बटर, कोकुम बटर, सिया बटर और सैंटेला, अनार्वा मुलेथी जैसे हब के मिश्रण से इसके साथ ही स्किन केर के अलावा एक हेल्दी डाएट और नियमित एकसरसाइज से भी आप अपनी स्किन को अच्छा बना सकती हैं, परियाक मात्रा में पानी का सेवन करने से त्वचा में नमी बनी रहती है, इसी के साथ बाहर के जंक फूड और कैफीन को अपनी डाइट स से फ्री हो जाएंगी, धन्यवाद